अवर नेक्स्ट एक्सरसाइस 1.6 फिल इन दब फिल इन दब करेक्ट साइन अभी हमको ग्रेटर लेसर एंड इक्वल टू की करेक्ट साइन को यूस करना है यह आपको नंबर दिये हैं 4600 एंड 5100 अभी हमको पता है कि कंपेर करेंगे हम की कौन सा बड़ा और कौन सा छोटा द करते हैं left side से means इस side से so हम पहली यह digit देखेंगे यह 4 है यह 5 है बड़ा कौन सा है 5 है so हमें पता है कि sign जो बड़ा होता है उस तरफ यह open side होती है so यह बड़ा था so हमने यह sign यूज किया next 7998 और 7928 तो left side से हम देखेंगे 7 7 same है तो हम next place पर जाएंगे यह 9 है यहां भी 9 है same है so उसके next जाएंगे यह 9 है यह 2 है कौन सा बड़ा digit है 2 यह 9 9 is greater so हम open side कहां राखेंगे इस side क्यों क्योंकि greater 9 है than 2 के so next 35,890 38,000 so which is greater so यहां से देखेंगे यह 3 है यहां भी 3 है then next place पर जाएंगे यह 5 है यह 8 है तो 8 is greater than 5 so यह open side हम इस side कर लेंगे यह sign greater की because 8 is greater the next ten thousand nine ten thousand five hundred अभी देखना है see here यह 1 है यह 1 है यह 0 तो 0 यह 1 यह 0 तो यह 5 है तो 5 greater है यह 0 5 greater है so हम यह open side ही side कर लेते है greater के sign okay the next 83,527 83,572 okay so देखना होंगा यह 8 8 same है 3 3 same 5 5 same यह 2 है यह 7 which is greater 2 और 7 7 is greater so हम इस symbol को यूज़ करेंगे greater के लिए same 56,790 56,890 so यह 56 56 same है यह 7 है और यह 8 अभी 7 बड़ा है यह 8 यह 8 बड़ा है so हम इस symbol को यूज़ करेंगे okay यह examples आपको solve करने है next question circle the greatest number in each group of numbers आपको यहाँ पर groups दिये है numbers के a one two three four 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 numbers दिये है उसमें greatest mean सबसे बड़ा सा बड़ा number जो है उसको आपको circle करना है तो आपको compare करना होंगा बड़ा number देखने के लिए left side से हर number कल left side से first digit देखना होंगा यह 8 है यह 2 है यह 7 है यह 6 है अभी यह सब first digit में से सबसे बड़ा कौन सा है यह 8 है यह 8 को circle आपके अभी यहां देखना होंगा यह 35 है यह 78 यहां पर 9 है और यह 80 अभी यह सब में बड़ा कौन सा है 80 है सो इसको कर लेने यहां पर 45, 35, 81 और 50 विच इस ग्रेटर नमबर 81 इस ग्रेटर तो circle जा 81,501 और यह आप उससे solve करना है आपको next question circle the smallest number in each group of numbers हमने यहां पर greatest number को circle किया था अब हम smallest number को circle करेंगे smallest means जो सबसे चोटा है ग्रूप में यहां पर 4 number है उसमें सबसे चोटा कौन सा है देखना है और यह भी हम compare करेंगे left side के first digits यहां 6 है यहां 9 है यहां 8 है यहां 9 यहां सबसे चोटा 6 है तो हम यहां 6 को circle करेंगे next यहां 2 है यहां 8 है यहां 25 है यहां 8 है सबसे चोटा कौन सा है यहां 2,200 है और यहां 899 है यहां 25,000 है यहां 8800 है हमें पता है हमने यह भी देखा है कि जो less digit होते हैं जो कम digit होते हैं वो कम number होते हैं यहां पर count करो 1,2,3,4 इसमें 4 digit है 1,2,3 इसमें 3 digit है 1,2,3,4,5 इसमें 5 digit है 1,2,3,4 इसमें 4 सबसे कम digit वाला number यह है means this is smaller number okay the next यहां पर भी सबसे कम digit कौन सा है 1,2,3,4 यह 4 digit का है 1,2,3,4,5 यह 5 digit का है 1,2,3,4,5 यह 5 digit है 1,2,3,4,5 यह 5 digit है 1,2,3 यह 3 means this is smaller 999 okay same इसी तरह आपको यह solve करना है इस तरह से हमारा 1,6 exercise जो है वो complete होती है